सेलिप्रिटी डांस रेालिटी शोव नचपली का 9 सीजन जल ही शिरू होने वाला है नचपली के सीजन को लेकर आडियंस में काफी क्रेज बना हुआ है क्योंकि इस पार की धीम काफी इंट्रस्टिंग है दरसल शो के मेगस ने इस बार नचपली में एक्स कपल्स को भी शामि वहीं कुछ कपल ऐसे भी रहे जिन्होंने शोडी कर गें एक दूसरे के साथ हमेशा साथ रहने की कस्मेः खाएं तो चलिए आज हमाँ आपको टीवी के ऐसे ही कुछ कपल्स के बारे में बताने जहारां रहे है जो शो नचपली के बाद एक दूसरे के हम सफर बन गए और नमुवार दिपिका करकड और शोईब इब्राहिम जी हाँ बिग बोस बारा के विनर दिपिका करकड इब्राहिम ने नच बल्ये सीजन एट में अपने पार्टनर शोईब इब्राहिम के साथ पार्टिसिपेट किया था वैसे तो दोनों की मुलकास ससुराल से मरका के स्टेट पर हुई थी लेकिन नच बल्ये में ही शोईब ने सब के सामने घुटनों पर जाकर दिपिका को शादी के लिए प्रपोस कर रिंग पहना आई थी और शोग खत्म होने के बाद दोनों ने 22 फ़रवरी 2018 में शादी कर ली और आज ये दोनों happily married है पॉपलर कॉमेडियन भारती सिंग ने भी नच बली यार्ट में अपने पार्टनर हर्शलिम बाचिया के साथ पार्टिसिपेट किया था शोग के कुछ महिने बाद ये भारती ने डिसम्मे 2017 में हर्श के साथ गोवा में एक royal destination wedding की हाला कि भारती और हर्श का affair काफी पुराना था लेकिन रिपोर्ट्स की मानी तो नच बली के दोरान उनका ताल में दान्स के साथ साथ रियल लाइफ में भी काफी जम गया था टीवी के फेवरेट कपल में से रवी दूबे और सरगुन मेहता नच बली फाइफ के पहले runner-up बने थे ये दोनों पहली बाद ZTV के हिट शो बारा बटा 24 का रोल बाग शो के सेट पर मिले थे इस शो में दोनों पती-पतनी के रोल में नजर आये थे रवी और सरगुन की ओन स्क्रीन केमिस्ट्री को फैंस ने काफी पसंद किया था इस शो के सेट पर ही दोनों को एक दूसरे से प्यार भी हो गया था लेकिन नच बली ये उस पल का गवा बना जब रवी ने सरगुन को शादी के प्रपोस किया था जिसके बाद उन्होंने 3 डिसंब में 2013 को शादी कर ली और हमेशा एक दूसरे के हो गए नबर फोर आमिर अली और संजीदा शेग नच बली 3 के विनर और टीवी के सबसे फेमल्स कपल आमिर अली और संजीदा शेग ने भी शो के जीतने के बाद 2 मर्ज 2012 में एक दूसरे के साथ शादी रचाए आमिर और संजीदा ने साल 2007 में कपल के दौर पर हिस्सा लिया था और शो के दौरान आमिर ने भी संजीदा को शादी के लिए प्रपोस किया था जिसके बाद से ही फैंक्स उनकी शादी का बेसबरी से इंतिसार कर रहे थे और जब उनकी शादी हुई तो वो उस वक्त टीवी की ब्रेकिंग नीज में से एक थी नागिन फिर्म आक्टरस आशका गुराडिया ने अपने पार्टनर ब्रेंड ग्लोब के साथ नच बली सीजन एट में हिस्सा लिया था शोग खत्म होने के बाद आशका और ब्रेंड ने डिस्सेंबर 2017 में हिंदू और क्रिशन रिधी रिवाजों के साथ शादी की थी अलें सारी जोडियों में से आपकी फेवरिट जोडी कौन सी है जिनके नच बलीय के बाद हमसफर बनने से आपको सबसे ज़्यादा खुछ ही मिली थी सरूर बताईए का अपनी उपीनियन नीचे कमेंट सेक्शन में